एक भक्त के घर में एक संत भिक्षा मांगने के लिए गया। तो आबाज लगाया कि भिक्षाम दे ही मा, भिक्षाम दे ही कुछ भिक्षा दे दीजिये। आबाज सुनकर घर की बहु निकलती है घर से बाहर। बहु थोड़ा संसकारवान थी, समझदार थी, तो घर की बहु निकलती है और घर की बहु देखती है कि जवान संत हैं और साधू बन गए हैं, भिक्षा मांगने आए हैं। अरे बुड़ापे में साधू बनना चाहिए ये बात समझ में आता पर कोई जवानी में साधू बन जाए। तो कम ही उमर का साधू था। तो बहु के मन में हो गया कि पूछ लेना चाहिए तो बहु ने कहा बाबा इतनी जल्दी क्यों आ गए। अध्यात्मिक भांसा में बात करती है वो। बहु पूछती है बाबा से कि बाबा इतनी जल्दी क्यों आ गए। तो बाबा ने कहा बेटा समय का ग्यान नहीं था। बाबा के पास घड़ी तो रहती नहीं है। अध्यात्य ससूर वही बेठक रूम में लेटा हुआ था। सुन रहा था बहु की और बाबा की साधू की बात। जैसे बहु बाहर निकली तो बाबा को देखकर पहला प्रश्ण किया कि बाबा इतनी जल्दी क्यों आ गए। तो बाबा ने उतर दिया कि बेटा समय का ग्जान नहीं था इसलिए आ गया अब सेटी जी सोचता है समय तो राइट टाइम है एक बज रहा है एक बज़े खाने का टाइम और खाने का टाइम ही न कोई भीक मागेगा बाबा तो सही टाइम में आए है पर ये बहु कहती है कि बाबा इतना जल्दी क्यूं आ गए और बाबा भी कैसे मूरक है अरे लोग तो बिना घड़ी का पता लगा लेते कि कितना बज रहा है और इनको ये ख़बर नहीं कि कितना टाइम हो रहा है इसके बाद में बाबा बोलते हैं बहु से कि बहु तुमारी उम्र कितनी है आयू कितनी है तो सेट जी को ससुर को बड़ा गुस्सा आया सादू का काम भिक्षा लेके जाए किसी की बहु उमर पूछने से कौन फाइदा अच्छी बात नहीं किसी की बहु की उमर पूछो और संत बोलते कि बहु से कि तुमारी उमर कितनी है तो सेट जो लेटा था वो उटके बेट गया कि देखते हैं बाबा क्या क्या पूछता है तब बहु ने उमर दिया उत्तर दिया कि बाबा हमारी उमर तो अभी मात्र दो वर्स की है सेट कहता देखो बाइस साल की मेरी बहु उमर है और बोल रही दो वर्स की उमर है बाबा ने प्रस्ने किया कि बताओ तुमारी सास की कितनी उमर है कहा सास मेरी एक साल की अभी एक ही बर्स की है कहा अच्छा और कहे तुम्हारे पती कहे पती तो अभी दो मेहना का है पालना में जूल रहा है अच्छा पती दो साल का है आजा कहे ससूर अब तो सेट जो खड़ा बेठा हुआ था कान खड़े हो गया खड़े हो गया अपने बिस्तर से सोचने लगा कि जब अपनी दो साल उमर बताईी सास की एक बर्स और पती की दो महिना तब हमारी कितनी बताएगी ससूर कान लगा के सुनने लगा कि मेरी उमर कितना बताएगी जड़ा देखते हैं तब का बाबा ससूर तो हमारा अभी पैदा ही नहीं हुआ ससूर को बड़ा गुस्ता आया लाठी ठोंकने लगा सोफा सेट में बिस्तर में कि जाने दो बाबा को तब बहु को मजा चखाते हम हम पैदा हुए की नहीं हुए अरे हम पैदा नहीं होते तो सास कहां से आती और सास नहीं होती तो पती कहां से आता पती नहीं होता तो तुम कहां से आती लगता है कि बहु को कुछ बाहरी हवा लग गई बहकी बहकी बात कर रही है कि दो बरस की उमरे पूरी बाइस साल की ह और पती को एक बर्स और अपना सास को दो महिना बोल रही है और ससुर को बोलती कि पैदा ही नहीं हुआ है जनम ही नहीं हुआ अभी तो ससुर का है ससुर का बड़ा गुस्सा आता है कि मैं ही पुरा घर बनाया मैं ही साधी करके लेके आया और मुझे ही बोल रहे कि अभी पैदा नहीं हुआ, जनम नहीं हुआ ससुर का क्या हो गया मेरी बहु का जाते जाते महातमा एक प्रस्ण और बोल देते हैं अच्छा बताओ बहु, तुमारा ससुर ताजा खाता है, भोजन की बासा खाता है बहु ने कहा, कहां मेरी किस्मत और कहां ससुर का किस्मत इस घर में तो सब बासा ही खाना खाते हैं, कोई ताजा नहीं खाता ससुर को बड़ा गुस्सा आया कि इतने बड़ा सेठ में, नगर में इतना बड़ा सेठ कोई नहीं मार्केट में इतना बड़ा सेठ नहीं है करोण पती रोज गरम गरम बनता है पराटा पुड़ी खीर भुजिया रोज गरम तीनो टाइम और मेरी बहु बोल रही है कि कहां किस्मत में मेरे ससुर को ताजा लिखाओ तो बासा खाते हैं आज तो मेरी नाक कटा के रख दी बहु कितना बड़ा सेठ और बासा खाना खाता है भिक्छा लेकर जब महातमा अपने कुटी पर चला गया गाओं के बाहर एक कुटीया बनी हुई थी तब सेठ जी अपनी बहु से कहते क्यों जी जब तुम महातमा आया तो क्या क्या उल्टा सिधा जवाब दिया उल्टा सिधा प्रश्न किया तुम बहु हो क्या हो तुमने तो मेरी नाक कटा दी इस समाज में मेरी इतनी प्रतिष्ठा है इतना मान सम्मान है और आज तुमने बोला कि बासा खाता है सेठ अभी ससूर अभी जनम नहीं लिया सास एक साल की पती दो महीना का तुमने तो आज मेरी नाक कट यह महात्मा नाजाने कितनी जगा बोलेगा कि फालाने की बहुत दो पागल है। शसुर से बहु बोलती हैपल्टाजी परसान क्यों होते हैं। हमने जो उत्तर दिया वो सही सही था, क Bakos Sun गलत कोई उत्तर सही नहीं था। तुम पूरी बाइस साल की हो और बोलती दो साल की है पती बोलती हो कि दो महिना का सास को बोलती एक साल की तुम कौन सहीं उत्तर दिया और बाबा भी कैसे बाबा था किसी की बहु की उम्र नहीं पूछना चाहिए और वो तुम से उम्र पूछ रहा कितने साल की हो उमर से कौन मतलब भीख छा लीजिए और जाईए कहा बाबा और हमारी जो बात हुई ना उसका अर्थ है आप नहीं समझोगे कहा कोन अर्थ है कहा चलिए बाबा की कुटी में बाबा से आप पूछ लीजिए गा ससुर गया और बहू भी साथ में गई बाबा की कुटीया में आसरम में ससुर ने बोला कि बाबा आप हमारे घर में गए बड़े सोभाग्य की बात है कहते जिस घर में चरण संत के पड़ जाए वो घर पवित्र हो जाता है जिन हातों से दान कर दिया वो धन पवित्र होता है और जिन हातों से सेवा कर दिये वो तन पवित्र हो जाता है जिस घर में संत के चरण पड़ते हैं घर स्वर्ग सा सुन्दर बन जाता है खुसियां ही खुसियां आ जाती है पर आज हमारे आंगन में आप गए, हमारे द्वार में आप गए, तो हमारे घर में तो महाभारत छिड़ गया, काई कौन चीज का महाभारत, का बाबा आप आए सही है, ठीक है, लेकिन मेरी बहु आपको आज कुछ गलत गलत उत्तर दे दी, और कुछ बात ऐसी है जो वो गलत बोल दी हम बड़े सेट हैं कोई कमी नहीं पचासो नोकर चाकर चल रहे हैं बड़े-बड़े गोदाम भरा है अनाज का लेकिन मेरी बहु ने कहा कि बासा खाते हैं और जब आपने उम्रे पूछा तो उम्री भी गलत गलत दिया महातमा जी ने कहा सेट जी आपकी बहु बहुत समझदार है वो गलत कहीं से कहीं नहीं है और जो उत्तर उस ने दिया है वो भी पूरा सहीं सहीं उत्तर है कोई उत्तर गलत नहीं दिया कहा कैसे गलत नहीं दिया है पूरी 22 साल की और बोलती हम दोई साल के हैं कहा यह अध्यात बहू बहु ने पहला प्रिश्न हैं बहू ने पहला प्रिश्न किया कि बाबा इतनी जल्दी क्यूं आ गए तो सेट के ता सहीना बोले बाबा कि टाइम है भोजन का आब लोजन के टाइम में ही आप आए पर मेरी बहु बड़ी मूर्ख है हमको वो आपको बोली कि इतनी जल्दी क्यों आ गए मातमाग ने कहा आप नहीं समझे यह टाइम बाली जल्दी की बात नहीं कर रही थी वो कह रही थी कि बाबा इतनी जल्दी साधना मार्ग में क्यों आ गए अभी तो संसार में मोज मस्ती करने का दिन था यह जवानी कोई भजन भक्ति ध्यान साधना के लिए नहीं है उनका कहने का मतला था इतनी जल्दी साधू मार्ग में क्यों आ गए बिक्षा मांगने बाली बात नहीं कर रही थी ओ पहला प्रश्ण जो किया बहु कि इतनी जल्दी क्यों आ गए अर्था इतनी जल्दी भक्ति मार्ग में साधना मार्ग में सन्यासी मार्ग में क्यों आ गए यह अध्याद में को प्रश्ण था तब मैंने उत्तर दिया कि समय क्या ज्यान नहीं ता यह घड़ी वाली समय नहीं यह मोत का कोई ज्यान नहीं कि ब इसी में सादू मार्ग में जल्दी आ गया क्योंकि मोत का कुई ठिकाना नहीं किस घड़ी किस समय कहा जब आ जाए इसलिए मैं सादू मारग में जल्दी आ गया सेट को समझ में आ गया कि बात कुछ दूसरी। फिर प्रिष्ण किया सेट ने कहा मेरी बहु की उमर पुरी 22 साल है और इसने कहा आपसे की दो ही वर्स की उमर हो रही जबकि ये पुरी 22 साल की है तब सादू ने उतर दिया कहा सेट जी 22 साल इस सरीर का हुआ है लेकिन वास्तिक उमर कब होती है जो दिन जाए सादू संग में जिस दिन हम भजन भक्ती करते हैं सेवा सतसंग करते हैं परमार्थ का करते हैं वही उमर हमारी सार्थिक है और जो हम खाते पीते जो डेली हम भोति क्रिया कलाब करते हैं वो निर्ठक है कहा गया है भोजन, छाजन, भय, निद्रा, मेथूर, मोह, यह पसू भी करता है, आदमी भी करता है, इसकी कोई उम्र की गिंती नहीं, ऐसा काम अगर आप 500 साल तक करते रहे हैं तो उसका कोई महत्व नहीं, पर एक दिन भी आप भजन सस्संग कीजिए तो उसका बड़ा कीमत है, बहु ने कहा कि महत्मा मेरी उम्र दो ही साल है, क्यों? बीस साल तो मैंने अपने घर में नईहर में, खाने, पीने, खेलने में, पढ़ने, लिखने में बिता दिया, लेकिन जब सस्राल में आई, तो यहां पर मेरी पडोसी ससंगी थी, और वो ससंग में लिजाने लगी, मैं दो साल से दिख्ची थी हूँ और ससंग में लगी हूँ, इसलिए दो साल ही मेरे सार ठक है, बीस साल तो मेरे गए पाने में, अब कहा सास की उमर एक वर्स, कहा समझाते समझाते एक साल हुआ है, सास अब ससंग में जुड़ी है, जब कहती तो कहती मैं घर रखूंगी, घर की देख भाल करूँगी, तुम सस्तंग में चली जाओ, समझाते हैं समझाते कि माजी अंत भला तो सब भला, अब तुम्हारा समय बहुत कम है, अंतिम समय में कुछ सस्तंग का ध्यान साधना का भजन भकती का अपने जीवन में पुर्ण का संसकार अपना लीजिए, में लगा था, संसार के रागरंग में लगा था, पती समझने को तैयार नहीं, पती को जब भी बोलो सस्तंग कीजिए, ध्यान कीजिए, तो कहता कि जैसे धन में मेरा हिस्सा है, आधा आपका, ऐसे ही आप धरम करम कीजिए, आधा हिस्सा मुझे मिल जाएगा, धन के हिस्सेदार पूरा परिबार हो सकता, समाज हो सकता है, पर धरम का हिस्सेदार एक ही होता है, जो करता है वही, धरम का बटवारा नहीं होता, मालो अगर पती पाप करे, किसी के घर चोरी कर ले, तो पतनी भी जेल जाती साथ में की, बटवारा होता पाप का, दोनों को कि एकको नहीं होता है जब पाप में बटवारा नहीं तो पुन्य में कैसे बटवारा सब सबसारे से बाप करें तो बेटा को जेल हो जाए रही है नहीं बापकर करें Hae- só यू करतें अपन करम आप का ज水 लोता है कि क्यों चेओं खरब अपने सात्त डंका घर का मालिजान का करते हैं उसमें हिस्साव बेटा ед собकर ना हम उसकता है उन गुल करता है वही भरता है द्युसरा नहीं हो सकता कि चल यह ससुरिकी बहुत टेंसन हैं बहुत पाप चड़ तो आधा बहु बटवारा कर ले, नहीं, पती अगर गलत कर्म कर रहा है, पतनी सोचे हम धरम कर्म अच्छा कर रहे हैं, पती को उसका लाभ मिलेगा तो कभी नहीं मिलता, कभी नहीं मिल सकता, चैला कोशिस कीजिए, अब पतनी अगर गलत करती है, पती सोचे कि हम अपना पुनिस को दे कर बचा लें तो नहीं बचा सकते हैं जेल से बचा सकते हैं कानून से बचा सकते हैं पैसा देके पर धरम करम से कोई नहीं बचा सकता जिसका पाप होता जिसका पुन्य होता वो उसका निजी होता है उसमें कोई हिस्सेदार नहीं होता है तो पती मात्र दो महिना हुआ है इसलिए अभी पैदा नहीं हुआ बोले क्योंकि ससुर आज तक ससंग में गया ही नहीं है लाख बोलने पर भी कि पिता जी जाया करो कभी संत को बुलाया करो कभी साल में एक बार दस संत बुलाकर ध्यान करवा दिया करो पर ससुर इन सब चीजों से दूर है सुबे से साम तक दुकान में बेठे रहतें हैं गल्ला की दुकान है अनाज की दुकान है दुकान से कभी फुर्षत नहीं मिलती तब सेट के समझ ने आ गया कि बाकई में हम अभी पैदा हुए नई शरीर तो पैदा हुआ लेकिन भोतिक सरीर का पैदा हो गया पर अध्यात्म का भी पेजन में नहीं हुआ अभी खाली हम संसार के उसमें ही घूम रहें तब सेट जी ने कहा महातमा जी सब तो सही हैं पर एक बात गलत है का कोन बात हमारे घर में रोज ताजा ताजा घीका देशी घीका परहाटा पुडी सबजी बनता है कोनुंचीच की कम ही नई पचासो नोकर है पर मेरी बहु ने कहा कि मेरे पिताजी ससुर्जी बासा खाते हैं बासा का मतलब समझ गया सुवे का बना साम और साम का बना सुवे खाई ये उसे बासा कहते हैं बच गया जो बोले हमारे घर में तो कुट्टा भी ताजा खाता है नोकर भी ताजा खाता बासा तो हमारे घर में नाली में फेक दिया जाता है फिर बहु ने गलत कहा महत्माने का सेट जी सुवा का बना साम को अगर खाए तो बासा कहलाता है इसी प्रकार पिछले जनम में कोई पुन्ड किये थे तो बड़े घर में जनम लिए अब बड़े घर में बड़ी दुकान में आप मालिक बने ये बासा ही तो है पुराने जनम का, पिछले जनम का आप खा रहे हैं, पर ताजा खाने के लिए कुछ इस जनम में इन हातों से दान करना पड़ेगा, कुछ सतकर्म करना पड़ेगा, तभी ना ताजा खाईएगा, ये तो आपके पिताजी सेट थे, बड़ा दुकान था, पर जनम लिए तो मालिक बन गए, पिछले जनम का न मिल रहा है आपको, अब पिछले जनम का जो खा रहे हैं, वो बासा ही न कहलाया, इस जनम में कुछ अच्छा कीजिए, तब सेट ने कहा, बाबा, ताजा खाने के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ दान कीजिए, कुछ ससंग भजन कीजिए, कहा ठीक है, प्रनाम किये, ससूर और बहु चल दिये, जाने के बास सेट बोलता है कि मैं दान तो कुछ कर देता हूँ, मुनीम को बुलाए, कहा मुनीम, देखो तो अपनी गोदाम में कितना अनाज सडा गला, घुना, सूडा वाला पड़ा हुआ है, जिसमें कीडा हो गया, अनाज देखो तो कितना है, कहा साहब लगभग अपने गोदाम में खराब अनाज, लगभग पांसो कॉंटल होगा, कहा एक काम करो कल गाउं में सब को बोल दीजे कि सेट जी दान कर रहा जिसको चाहिए, वो एक एक बोरी अनाज ले जाए, लेकिन ध्यान रखना खराब बाला ही अनाज निकलवान अच्छा वाला नहीं, बहुत लोग दान करते ना, नोट जो फटी रहती है, चल नहीं रही कहीं, दुकान में तो अभी आरती में जाएंगे तो आरती में डाल देंगे, वहाँ चल जाएगे, बाबा वहां तुरं थोड़ी रहेंगे, तो रूम में जाने के बाद खोलते हैं पैसा, लोग रखे रहते हैं बांध के फटी, कटी, जली नोट को कि जब आरती में जाएंगे, वहां काम आजाएगी, यहां काम नहीं आ रही तो, बाब सेटी जी ने क्या किया, जो अनाज सड़ा हुआ, घुना हुआ था मांगने बालों की की दान कर रहा सेट तो कौन चुके, गरीब तो गरीब कई बार फिरी की चीज कोई मिलती है ना तो अमीर लोग भी लाइन में लग जाते हैं, यह नहीं कि हम गरीब लोग का हिंस्ता है, हम लोग नहीं खाएं, सब लोग अपना फिरी का माल देखना जाए भीड लग गई लंबी लाइन, बहुत लंबी लाइन, सयोग से बहु अपनी फोर बीलर गाड़ी में, स्कार्प्यू में, मारकेट से घूम के घर जा रही थी, तो देखी कि गोदाम के सामने बहुत भीड है, पूछी भाई, यहां क्या हो रहा, का सेट जी ने अन भंडार खोल दिया है, अन्यदान कर रहे हैं, बहु को बड़ा अच्छा लगा, कि चलिए मेरे पिताजी के मन में परिबर्तन तो हुआ, लेकिन जो बोरी में गेहू दाल चाओं लिजा रहा था, देखा उसमें तो घुन चल रहा, सुड़ा चल रहा है, काला काला, तो कहिए भंडा अन्यकेसा मुनीम को बुलाए, मुनीम ने कहा बहु से, कि जो अनार जितना सड़ खराब हो रहा था, सेड़ जी ने कहा, जितना अनार खराब हो रहा सब दान कर दीजे, खराब बाला नहीं दान कर रहा है, अच्छा वाला नहीं कर रहा है, बहु ने कहा, एक बोरी गाड़ में डाल दीजे गेहूं ये खराब बाला जो दान कर रहा है वो एक बोरी हमारी गाड़ी में डाल दीजे दस पंदरा किलो क्या कीजिएगा का जो करें डाल दीजे ना पीछे गाड़ी में एक बोरी गेहूं पीछे डलवाए और एक बोरी गेहूं लेके घर आए देखे हाथ म के चक्की में दे दिया गेहु जब पिसके आठा आया तो बढ़िया से रोटी बनाई सुभे सुभे नास्ता में असेटी जी जब बढ़िया से पूजा पाट करके खाने बेठे रोटी खाते तो टेस्ट में चेंज तो आएगा कुछ ना हाई क्वाल्टी की 40 रुपया किलो की गेहु खाई ये और 10 रुपया किलो की गेहु खाई ये अंतर तो रहेगा गुना हुआ अनाज का स्वाद और फ्रेस गेहु का स्वाद में अंतर तो है सेड़ जी ने बहू को आवाज दिया कहा बेटा रोटी में स्वाद कैसे आ रहा है रोटी टेस्टी नहीं लग रही कहा पिता जी आदत बनाईए ना कहा क्यों का अब ऐसे ही खाना मिलेगा कहा क्यों क्या बात है बहु ने कहा जो दान जैसा देता है वेसा पाता है खराब दान दीजिएगा तो खराब पाईएगा अच्छा दीजिएगा तो अच्छा पाईएगा आप इस जनम में खराब खराब गेहूं दाल चाओल सब बांट रहे हो तो अगले जनम में खराब खराब ना मिलेगा जी अच्छा थोड़ी मिल जाएगा और आपको आदत बनाना है अगले जनम के लिए इसलिए अभी से खाने का अभ्यास कीजिए अब से यही आँटा की रोटी बनेगी सेट को समझ में आगे कि हमने दान तो किया पर कैसा दान जो हमारे यूज में नहीं था रिटायर माल खराब दान इसलिए खराब दान कभी मत कीजिए जो काम की चीज है उप्योग की चीज है वही दान कीजिए कई बार ऐसा कपड़ा दान में देता कि संत पहन ही नहीं पाते पोछा प्राना पर पहनने लाइग चीज चीज है कोई भी समान दीजे यूज हो जाना ज़ीए के लिए भोतिक ता के साथ साथ में अध्यात्मता को भी समावेश कीजिए क्योंकि भोतिक धन बेवहो पद प्रतिष्ठा और जितना भी आपका पसारा है वो ये जनम तक के लिए परलोग का साथी कोई नहीं परलोग का साथी एक कर्म हैं तो आप लोगों के बीच में कुछ देर में निबेदन की एक कहानी के माध्यम से कि हमारी उम्र अभी कितनी हुई है चालीस साल नहीं दस साल तो बच्पना में बीत गया बाकी जितना था अध्यात में लगा आप भी ये मत सोचिए कि हम साथ के हो गया साथ सरीर कहो गया पर हमारा जीवन जितना हमने भक्ती कि या सेवाग या ससेंग या सार्थक उम्र वही से सुरू होती है इसलिए कहते हैं कि बहुतिक सरीर का जन्म मावाप से होता है और दिख्छा लेने के बाद गुरू के माद्यम से दूसरे जनम सरीर का जनम होता है अध्यात्म का जनम होता है दो जनम मनुष का होता है एक माता- पिता से एक गुरू से इसलिए गुरू को भी माता पिता कहा जाते हैं लेकिन वो धर्म के माता पिता होते हैं और ये जन्म के माता पिता हैं